तो दोस्तो रिलीज हो गई है इस साल की मोस्ट अवेटेड और सबसे बड़ी मूवी ब्रहमास्त्र जिसमें आपको एक तरीके का अस्त्र वर्स यानि की हिंदू पुराणों में मिलने वाले कई अस्त्रों के उपर की कहानी तेखने को मिलेंगी वहीं इसी different concept की वज़े से इसने दर्सकों के बीच में काफी ज़ादा hype create किया हुआ है और लोग भी इस movie के लिए काफी ज़ादा excited हैं जिसके बाद इस movie ने अपने पहले दिन काफी धुआधार कमाई की है और पहले दिन के box office collection में ही कई सारे records तोड़ दिये हैं जिनके बारे में हम आपको इस वीडियो में पताएंगे साथ ही आपको बताएंगे इस movie का budget, screens और भी सबी बातें तो दोस्तो ब्रहमास्त्र एक काफी high budget fantasy adventure drama film है जिसे 410 करोड रुपए के mega budget के साथ बनाया गया है वहीं 410 करोड रुपए के mega budget के साथ बनी इस movie में आपको रनवीर, कपूर, आलिया भट, अमताब बच्चन और नागारजुन जैसे कई बहतरीन कलाकार देखने को मिलेंगे वहीं फिल्म के director और writer है आयान मुखर जी जो की इस film की script पर पिछले 10 सालों से काम कर रहे थे और दोस्तो ब्रहमास्त्र मुवी को इंडिया में 5000 स्क्रीनों पर रिलीस किया गया था, वहीं overseas इसे 3894 याने की लगबख 4000 स्क्रीनों पर रिलीस किया गया है उपकुल मिलाकर total देखा जाए तो इसकी वर्ड वाइड में 9000 स्क्रीने निकल के सामने आ रही है वहीं ब्रहमास्त्र मुवी का run time है 2 गंटा 40 मिनट और इसकी morning और afternoon के source में काफी ज़्यादा occupancy देखने को मिल लई है जो की लगबख 50 से 60% की है वहीं ब्रहमास्त्र मुवी ने एडवांस booking में लगबख 6 लाग से भी ज़्यादा टिकेट बेचे हैं जिसके बाद ब्रहमास्त्र ने इंडिया में एडवांस booking से 23 करोड रुपए का धुआधार box office collection किया है और overseas में भी इस फिल्म की excitement काफी ज़्यादा अच्छी खासी देखी जा रही है जहां पे इसने एडवांस booking से 11 करोड रुपए की कमाई कर ली है तो कुल मिला के ब्रहमास्त्र मुवी का एडवांस box office collection 34 करोड रुपए का होने वाला है वहाँ इसके पहले दिन का box office collection की बात करी जाए तो पहले दिन यह movie 40 से 45 करोड रुपए का box office collection करेगी जोगी इस साल की सबसे बड़ी biggest opener बॉलिवुड फिल्म बनने वाली है बागी तब तक लिए नमस्कार दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में